हेलो गाइस, तो गाइस कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप अच्छे होंगे। तो कुछ दिनों से मेरे पास काफ़ी कमेंट आ रहे थे epoxy resin के लिए कि हमें epoxy resin बना करके दिखाइए, तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक वीडियो बनाई जाए। अब देख रहे होंगे मेरे पास epoxy resin है। इस वीडियो में मैं epoxy resin के प्रोडक्ट बनाने वाला हूँ, तो लास्ट तक इस वीडियो को देखिए और अगर आप लास्ट तक वीडियो देखते हैं तो आपको पता लग जाएगा epoxy resin है, इसका प्रोडक्ट हम किस तरह से बना सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। epoxy resin का प्रोडक्ट बनाने से पहले मैं आपको फाइव पॉइंट बता देता हूँ। नंबर पहला पॉइंट हमारा, इसे कितना कितना मिलाना है। तो कुछ लोग जो है इसका थ्री पॉइंट वन रेशियो का यूज़ करते हैं, बट अगर आपको जितना हार्ड रखना है उतना ज़्यादा आपको हार्डनर लेना पड़ेगा। जैसे कि अगर आप सौ परसेंट यूज़ करते हैं इपॉक्सी को, तो उसमें पचास परसेंट ऐड कीजिए हार्डनर को, ताकि वो जो हमारा प्रोडक्ट है वो हार्ड हो सके। यानी कहने का मतलब मेरा ये है कि आप जिस तरह से उसको हार्ड रखना चाहते हो, जितना हार्ड रखना चाहते हो या जितना सॉफ्ट रखना चाहते हो, बस इसमें हार्डनर का ही कमाल है जो उसको एक प्रोडक्ट को हार्ड करता है। नंबर सेकंड पॉइंट है मेरा कि इसे बारह से बीस घंटे तक आपको रख देना है किसी ऐसी जगह पर जहां बिल्कुल भी डस्ट ना उड़े, और वह मतलब कि आप जानते होंगे अगर डस्ट उड़ी तो इस पर चिपकेगी और चिपकेगी तो फिर आपका प्रोडक्ट भी खराब हो सकता है। नंबर थर्ड पॉइंट है मेरा कि जब हम epoxy resin और हार्डनर को दोनों को मिलाते हैं तो उसमें जो है हार्डनर और इपॉक्सी जल्दी से नहीं मिल पाता है, तो आपको पाँच से दस मिनट तक उसको मिक्स करते रहना है, क्योंकि हिलाते रहना है, उसको अंदर चलाते रहना है epoxy resin को और हार्डनर को मिक्स करने के लिए, ताकि वो अच्छी तरह से epoxy resin और हार्डनर मिल सके। नंबर चौथा पॉइंट है हमारा सेफ्टी को लेकर के कि आपको जब प्रोडक्ट बनाओगे तो सेफ्टी का सबसे पहले ख्याल रखना है, क्योंकि अगर आप बना रहे हो, अगर आपके हाथ पे चिपका तो वो एक तरह से जैसे फेविक्विक होती है हमारी, वो इस तरह से होता है, अगर स्किन पे चिपक गई तो स्किन को काटना भी पड़ सकता है। तो इसी वजह से मैं आपको बताऊं, और इससे अगर हमारी बॉडी पे अच्छी तरह से लग गई तो इससे रिएक्शन भी हो सकती है। नंबर फाइव पॉइंट हमारा है बिजनेस को लेकर के। अगर आप अच्छी तरह से epoxy resin के प्रोडक्ट बनाते हो या आपके अकॉर्डिंग कोई अच्छी क्रिएटिविटी है तो आप epoxy resin का एक बेस्ट प्रोडक्ट बना करके इसका बिजनेस भी कर सकते हैं। तो चलिए हम बनाते हैं epoxy resin का प्रोडक्ट। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हम लेते हैं इपॉक्सी एंड हार्डनर। ये ए बी पार्ट है, यानी बी पार्ट जो है वो हार्डनर था। और फिर लेंगे हम थोड़ा कलर वगैरह, और इसके साथ लेंगे हम डाई, जिसके अंदर हम फिक्स करेंगे। मेरे पास ये तीन डाई है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। पहली ये थी, दूसरी ये है और तीसरी ये है, क्योंकि इसके अंदर आप किसी भी तरह के बना सकते हो। और साथ में मैं कुछ अल्फ़ाबेट भी लूँगा, क्योंकि उसके अंदर डालने के लिए। तो आप किस तरह का भी epoxy resin बना सकते हो, क्योंकि सिर्फ आपको मैं दिखाने के लिए बना रहा हूँ। तो आप किस तरह से इसे बना सकते हैं।
तो देखो मैं ये वाला बिल्ला बनाऊंगा और साथ में एक ये वाला बिल्ला बनाऊंगा। तो सबसे पहले हम लेते हैं इसके अंदर मिक्स करने के लिए थोड़ा हार्डनर और थोड़ा epoxy resin. मैं आपको यही सजेशन दूंगा कि थोड़ा कम हार्डनर चलेगा, और मतलब बराबर भी रख लेना, या जितना आपको हार्ड करना हो बस उतना हार्डनर डालना। अगर आप बिल्कुल बराबर बराबर रखोगे तो काफ़ी हार्ड हो जाएगा। आपको भी बना कर दिखा रहा हूँ क्योंकि मैंने पहले भी ट्राई कर चुका हूँ। तो उसमें क्या था कि मैंने three point one ratio use किया था, पर अब मैं इसमें पूरा जितना हार्डनर है उतना ही मैं इसके अंदर epoxy resin ट्राई कर रहा हूँ। और आपको इसे मिक्स अच्छी तरह से कर लेना है। हम इसके अंदर पहली लेयर चढ़ाएंगे क्योंकि मैं इसमें दो लेयर चढ़ाऊँगा। तो पहली लेयर के लिए मैं आपके सामने डाल देता हूँ, फिर उसी के बाद आपको दूसरी लेयर के लिए पाँच छः घंटे बाद आपको दूसरी लेयर चढ़ानी होगी, क्योंकि इसके अंदर मुझे डिज़ाइन बनाना है, इसी वजह से कर रहा हूँ, क्योंकि जो अल्फ़ाबेट है वो डूब जाएंगे। तो मैं इन दोनों पे डाल देता हूँ, आधी मतलब हाफ लेयर डाल देता हूँ। उसके बाद मैं आपको इन्हें इसे सही कर लेता हूँ थोड़ा। वो यहाँ पे भी ट्राई करेंगे। यहाँ मैंने वैसे पूरा डाला है ताकि चेक करने के लिए। और बाकी आप इससे नग भी बना सकते हैं, क्योंकि जो ये डाई है छोटी वाली, इसी के अंदर आप नग बना सकते हैं। तो मैंने नग बनाने के लिए भी इसके अंदर डाल दिया है थोड़ा थोड़ा। अब मैंने इसमें सब थोड़ा थोड़ा डाल दिया है, तो इसमें भी और इसमें भी, मतलब सब जगह जितने भी है मतलब हाफ हाफ डाल दिया है, जबकि मैंने नग में पूरा डाल दिया है। तो मैं थोड़ा डिज़ाइन बनाने के लिए ये लकड़ी लाया हूँ, इस पर थोड़ा मैंने कलर कर दिया है गोल्डन कलर का, वो ऐसे ही रखने के लिए, क्योंकि इसमें टिक जाएगा। फिर उसके बाद मैं थोड़ा अल्फ़ाबेट रखता हूँ, ऐसी कोई सा भी ले लेते हैं हम ट्राई के लिए। मैं इंजेक्शन इसलिए ले आया था क्योंकि ये सिरिंज से अच्छी तरह से आप बिठा सकते हो, क्योंकि आप इसे टच नहीं कर सकते। अगर आपकी स्किन पे लग गया तो छुटना काफ़ी हार्ड हो जाएगा, ये छुटता नहीं है जल्दी से, तो इसका भी ख़ास ख्याल रखें आप। ग्लव्स पहन लेंगे तो और ज़्यादा सही रहेगा। मैं थोड़ा इसके अंदर कलर ऐड करता हूँ, मतलब ऐसे ही थोड़ा ट्राई के लिए। तो मैं गोल्डन कलर इन नगों में डाल रहा हूँ।
आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी तरह से ऐड कर सकते हैं कलर वगैरह, जो आपके अंदर क्रिएटिविटी वगैरह हो तो आप उसके अकॉर्डिंग इसको सेट कर सकते हैं और बना सकते हैं epoxy resin का कोई अच्छा सा प्रोडक्ट। तो मैं इसमें कलर थोड़ा सेट कर रहा हूँ, रेड कलर भी मैं डाल के देखता हूँ रेड कलर से क्या आता है। इसके अंदर थोड़ा सा मैं जल्दी से मिक्स नहीं होता है, अगर आपको पहले से ही ऐड करना है तो इसके कलर के साथ घोल लेना, मतलब मिक्स कर लेना कलर के साथ। थोड़ा रेड कलर का शेडो मैं इसमें भी डाल देता हूँ ऊपर की तरह। आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी तरह से बना सकते हैं, कोई ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपको हमारी तरह बनाना है। आप किसी भी तरह से कोई सा भी अच्छा प्रोडक्ट बना सकते हैं। मैं देखो मैं दूसरी तरफ भी शेडो डाल रहा हूँ क्योंकि लाइट भाग चुकी थी, तो इसमें मैंने लाइट जलाकर <laughs> वीडियो बनाई है। ग्रेडिंग करने के बाद मैंने अब पहले ही अल्फ़ाबेट लगा चुके थे, क्योंकि मुझे पता नहीं था रिकॉर्डिंग चल रही है नहीं चल रही है, मैं काम पे <laughs> लगा हुआ था। तो मैंने बात को देखा कि अरे ये तो हो गया, और वो मैंने सेट भी कर दिया। तो फिर मैंने अच्छा कोई बात नहीं, वो ध्यान देंगे। मैं देखो मैंने दिखा रहा हूँ कि इस तरह से मैंने इन अल्फ़ाबेट पे कलर किए। कलर करने के बाद और इस तरह से मैं सेट कर रहा था एक एक करके। और ये जो मैं अभी दूसरा बिल्ला बना रहा हूँ किसी की डिमांड पर बना रहा हूँ, वो उनके बिजनेस है, तो उन्होंने कहा था कि मेरे लिए एक बिल्ला बना देना। तो मैं ऐसी ही मतलब इतना क्रिएटिविटी के अकॉर्डिंग नहीं बना रहा हूँ बिल्ला, बस उनकी जो शॉप वगैरह है एन एफ एल इंटीरियर के नाम से, तो वो अपने नाम का बिल्ला बनवा रहे थे। तो मैंने सोचा क्यों ना इनके नाम का भी बिल्ला बना दी जाए, तो बना दिया है एन एफ एल इंटीरियर का। तो इसका जमने तक वेट करते हैं, थोड़ा ये सेट हो जाए हल्का सा, मतलब एकदम सेट नहीं होता है, तो थोड़ा थोड़ा मतलब जितना भी है थोड़ा सेट हो जाए, उसके बाद मैं सेकंड लेयर डालूँगा। अब चलिए हम सेकंड लेयर की तैयारी करते हैं। अभी थोड़ा सा इतना हो चुका है कि ये अभी गिरेगा नहीं, ये देख लीजिए। तो अब मैं इस पर सेकंड लेयर चढ़ाऊँगा। सेकंड लेयर के लिए भी वैसे ही करेंगे, जितना epoxy resin लिया है उसका हाफ हमें हार्डनर रखना है, क्योंकि थोड़ा सख्त हो जाए, जितना हार्ड होगा उतना ही सही रहेगा। तो चलिए मैं थोड़ा डाल लेता हूँ, epoxy resin ले लेता हूँ, और उसके बाद थोड़ा मैं जो मतलब आधा है वो हार्डनर लूँगा। तो चलिए पहले मैं डाल लेता हूँ इसके अंदर।
इसके अंदर एक वो रहता है, जब आप मिक्स करते हो तो इसमें बबल आ जाते हैं, बट आप घबराने की कोई बात नहीं है। जब आप इसे रखेंगे, सेट करेंगे तो वो कुछ टाइम बाद ही बबल अपने आप ही ख़त्म हो जाएंगे। मैं थोड़ा हार्डनर भी ले लेता हूँ, मतलब हाफ क्वांटिटी में। तो आप आ, मैंने पहले आपको बताया, इस आपके हाथ पे लगना नहीं चाहिए। अगर वो लग गया तो छुटना काफ़ी हार्ड हो जाएगा और साथ में ये रिएक्शन भी कर सकता है स्किन पर। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, पहले की तरह इतना मिक्स कर लेंगे जी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। फिर चलिए मैं इनके ऊपर डाल देता हूँ सेकंड लेयर, ठीक है। यह फाइनल लेयर भी कह सकते हैं, यानी फाइनल में अब इस पर डाल दिया है। इसके बाद मैं अब कुछ नहीं करूँगा इसके अंदर। तो मैंने इस पर सब में जितनी भी मैं अब तैयार कर रहा हूँ बिल्ले, उसमें मैंने फुल मतलब यानी फाइनल पूरी लेयर चढ़ा दी है ऊपर तक, आप देख सकते हैं। अभी इन्हें बारह से पंद्रह घंटे के लिए ऐसी जगह रख देना है जहां धूल मिट्टी ना आए, क्योंकि अगर डस्ट जम गई तो काफ़ी बुरा लगेगा। तो चलिए हमने पंद्रह घंटे हो चुके हैं, यानी पंद्रह से भी ज़्यादा घंटे हो चुके हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर से निकाल कर ये किस तरह से बन चुका है। ये देखिए, ये बिल्कुल हार्ड हो चुका है, वो इस तरह का बना है। और मैं सब निकाल के दिखाता हूँ धीरे धीरे। ये देखिए, इसके अंदर मैंने आर्ट की थी, ये भी पूरा सही तैयार हो गया। अब एन एफ एल इंटीरियर वालों की ये भी निकालते हैं। और ये ऐसे इंटीरियर वाले हैं कि इन्होंने ही मुझे बताया है epoxy resin के बारे में, मतलब epoxy resin के प्रोडक्ट बनाने के लिए, क्योंकि ये epoxy resin के प्रोडक्ट बनाते हैं। तो मैंने वीडियो में एन एफ एल इंटीरियर को दिखाने के लिए बनाया है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। वह खुद epoxy resin के कई प्रोडक्ट तैयार करते हैं घर के लिए मतलब, और वो इंटीरियर के बारे में भी काफ़ी अच्छा जानते हैं। तो अगर आपको इंटीरियर का कुछ भी काम कराना हो तो उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं नंबर कांटेक्ट दे देता हूँ। और चलिए मैं आपको ये भी दिखाता हूँ। ये देखो, मैंने नग तैयार किए थे, तो ये नग भी आप देख सकते हैं। ये हमारे नग तैयार हो चुके हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं। ये तो सिर्फ मैंने ऐसी तरह से कलर ऐड करके ही बनाए हैं, आप भी बना सकते हैं। तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना है और कुछ पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही बस आज की इस वीडियो में बस इतना ही था, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।